इदर यम्ना नगर की यातायात पुलिस ने बुलेट पर पटाके बजा कर ध्वनी प्रदूसर करने वाले पर सिकंजा कसना सुरू कर दिया है पुलिस लोगों को इस परिसानी से बचाने के लिए ऐसे बुलेट के चलान काट रही है जो बजारों के बीच ओबीच बुलेट में जुरदार पटाके बजाते हुए निकलते हैं ट्राफिक ऐसे चो लोकिस कुमार का करना है कि नियमों के विरुद कई मंचले अपने बुलेट पटाके बजाते हुए निकलते हैं जिसे लोगों काफी परिशानी का सामना करना पड़ता है इसके लिए विशियस रूप में यम्न अगर जिले में पटाके बजाने वाले बुलेट के लिए एक विशियस अभियान चलाया हुआ है जिसके तहट सिर्फ दो दिन में 28 चलान बुलेट के किये जा चुके हैं उन्हें बताया कि पटाके बजाने वाले बुलेट से ध्वनी प्रदूसन तो होता ही है, साथ ही साथ कमजोर दिले वाले को लोगों को ये आफ़त बन जाते हैं। एक हफते तक इसी पर अभियान चलाया जाएगा और इन्हों लोगों को अपील की जाएगी बुलेट का सालेंसर ना बदलवाएं। कमपणी से जिस प्रकार से बुलेट मिलती है उसको ऐसे ही चलाएं और अगर बाहर से सालेंसर बदलाया हुआ पाया गया तो उसका 10,000 का जुर्माना लगाए जाएगा। हमने दो दिन से वोनमी पोड भुलट जिसका शेलेंसर चेंज है उनके लिए एक अहियान चलाया जबरदस्त है हमने शिरफ शेलेंसर चेंज पटाके वाली जो भुलट है उनके चलांज हमने दो दिन में अठाइश चलान करके अभी तक अभियान हमारा कंटीनू है तो कि लोग बहुत परेशान है पबलिक बहुत परेशान है इन से और पबलिक के बीच से अगर ये गुजरते हैं और मोटर से इसे पटाका लगाते हैं तो बहुत दैल का लगता है और उनको तो दिल पे कहराई पे वह ज्यादा असर अभी मेरे एक चलान कटा है जो कि इसके शालान काट के दिया है आप इन रोड की प्थैटिक कंडिशन देखिए किस तरह से जाम लगे हैं सरकार इस चीज में तो भ्यान देगी नहीं बस एक जो से नॉर्मल इंसान होगा न जो अपनी डूटी के अपने टेक्स भी भर रहा है अच्छे से जॉब करता है वो अपनी वाइक पर आम से जा रहा है और उसको पकड़के उसी को बार बार पटा कि उसके निकाल करते हैं कि टेस्ट करते हैं ताकि